A special thanks to Sarathi TVS Garia Dhalai Beach near Khudiram Metro Station, Kolkata. Check description for more information.
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शौभिक और आप सभी का स्वागत है राइडिंग मशीन की एक फ्रेश नई कमाल वीडियो में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ गया हूँ TVS Jupiter 2022 मॉडल। यहाँ पे ये ड्रम और एलॉय वेरिएंट है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। हेडलाइट काउल के ऊपर आपको मिल जाता है छोटा सा विंडशील्ड
और क्रोम एलिमेंट का भी यूज़ आपको देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पे तीन वेरिएंट में ये स्कूटर आपको देखने को मिलेगा। Jupiter 125 पहला मॉडल है स्टील रिम के साथ ड्रम, दूसरा मॉडल है एलॉय के साथ ड्रम और तीसरा मॉडल जो टॉप मॉडल है वो है डिस्क के साथ एलॉय। तो यहाँ पे फ्रंट में आपको डिस्क देखने को मिलेगा उस वाले मॉडल में। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आप लोग जो इंडिकेटर है वो हेलोजन में है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो टॉप मॉडल है वहाँ पे आपको कुछ डीआरएल वगैरह भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो ओवरऑल इसकी फ्रंट से फिनिश है वो काफ़ी ज़्यादा मास को फोकस करके ही बनाया गया है। स्पोर्टी लुक यहाँ पे उतना ज़्यादा नहीं दिया गया है जैसे कि एंटॉर्क में होता है। और यहाँ पे दोस्तों आपको इंटेलीगो की फीचर्स देखने को मिलता है, मतलब जो साइलेंट स्टार्ट वगैरह होता है, मतलब बहुत ही हेजल फ्री तरीके से ये स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पे आप लोग नीचे देख सकते हो जो रिम है वो 12 इंच का दिया गया है, 90 बाई 90 का यहाँ पे टायर साइज़ है। और यहाँ पे दोस्तों आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता है जो कि काफ़ी बढ़िया बात होता है। और यहाँ पे आपको साइड रिफ्लेक्टर भी दिया गया है। तो ओवरऑल इसकी जो फिनिश है जो यहाँ पे है तो काफ़ी हद तक पहले जैसा ही है, यहाँ पे कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है व्हील के बारे में। लेकिन गाड़ी दोस्तों पूरी तरीके से बिल्कुल नया है। और यहाँ पे दोस्तों प्लास्टिक का ही हर जगह पे यूज़ किया गया है, लेकिन फ्रंट मडगार्ड आप लोग जो देख रहे हो वो मेटल का है। तो अगर मतलब ख़राब वगैरह होता है तो आप इसको रिपेयर करवा सकते हो, लेकिन बाकी जो सारे बॉडी पार्ट जो बॉडी पैनल्स है वो दोस्तों पूरी तरीके से प्लास्टिक का ही है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कॉम्बी ब्रेकिंग आपको देखने को मिलता है, तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात हो जाता है। और यहाँ पे दोस्तों आपको सेंटर स्टैंड भी देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा इजी है इसको लगाना। और यहाँ पे देख सकते हो जो साइलेंसर है वहाँ पे भी आपको क्रोम का यूज़ दिया जाता है। काफ़ी हद तक डिज़ाइन भी सेम तरीके से रखा गया है। और रेयर के लिए पिलियन के लिए आपको फोल्डेबल फुट पैक्स देखने को मिलता है। तो वह दोस्तों जो बेसमेंट एरिया है वहाँ पे भी आप लोग देख सकते हो बॉडी कलर में ही दिया गया है। और यहाँ पे आप लोग जो देख सकते हो जो व्हील है रेयर में वो भी 12 इंच का ही है, 90 बाई 90 सेक्शन का ही है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जुपिटर की जो ब्रांडिंग है Jupiter 125 वो भी थ्री में दिया गया है क्रोम के ऊपर। तो ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे मतलब काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन एक मैजिक यहाँ पे किया गया है उसको थोड़ी देर बाद बताएंगे, क्योंकि यहाँ पे जो आपको मतलब पेट्रोल टैंक देखने को मिलता है वो पीछे नहीं दिया गया है, तो उसकी वजह से काफ़ी एक अच्छा सा मैजिक हुआ है, वो थोड़ी देर में बताएंगे। दोस्तों यहाँ पे रेयर प्रोफाइल के बारे में बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आपको मिल जाता है मड गार्ड, साथ में आपको टायर हगर भी देखने को मिलता है, मतलब मड स्प्लैशेस वगैरह काफ़ी हद तक रोक लेगा। और दोस्तों यहाँ पे टेल सेक्शन की बात करें तो टेल लाइट आप लोग देख सकते हो हेलोजन सेटअप में ही दिया गया है। एलईडी आपको थोड़ा सा स्ट्रिप देखने को मिलता है पीछे।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छा बल्कि सा लुक है जैसे जुपिटर में होता है। पीछे आपको ज़्यादा कुछ डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा जुपिटर 110 से। और लेफ्ट साइड की बात करें तो यहाँ पे भी आपको जुपिटर 125 की ब्रांडिंग देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पे इंजन के बारे में बात करें तो आपको मिल जाता है 125 सीसी की इंजन जो कि टू वाल्व के ऊपर है, एफ I engine है, बी एस सिक्स है। और पावर के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे मिल जाता है 6.5 किलोवाट की मैक्स पावर और 10.5 न्यूटन मीटर की मैक्स टॉर्क। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो गैस चार्ज नाइट्रॉक्स सस्पेंशन यहाँ पे दिया गया है पीछे, जो कि स्कूटर सेगमेंट में शायद से नया है। मतलब इस रेंज में जो 125 सीसी में स्कूटर आता है कम्यूटर सेगमेंट में, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मूव है। एनटॉर्क में भी आपको स्प्रिंग लोडेड ही देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो किक स्टार्ट का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है, जो फिर से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन हो जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो जो मतलब अगर आप बहुत ज़्यादा चीज़ें वगैरह कैरी करते हो, बहुत ज़्यादा लगेज वगैरह कैरी करते हो, दो तीन जन स्कूटर के ऊपर जाते हो, तो यहाँ पे सस्पेंशन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आपको side stand engine cut off sensor भी देखने को मिल जाता है और फोल्डेबल फुट पैक्स भी यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे side stand cut off sensor TVS के स्कूटर के ऊपर पहली टाइम पे आया है। यहाँ पे एनटॉर्क के ऊपर शायद से फ्यूचर अपडेट में आ जाएगा, मतलब नेक्स्ट जो मॉडल आएगा वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो इसकी फ्रंट प्रोफाइल है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा मतलब रिफ्रेशिंग है। वैसे यहाँ पे जो 125 सीसी के सेगमेंट बाकी जो स्कूटर आते हैं उतना ज़्यादा डिफ्रेंशिएट यहाँ पे नहीं होता है। ये मॉडल काफ़ी हद तक सिमिलर सा ही देखने को मिलता है बाकी मॉडल जैसा ही। अब आते हैं दोस्तों इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के ऊपर। आपको यहाँ पे एनालॉग और डिजिटल में इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे जो बेस्ड वेरिएंट होने वाला है, बेस वेरिएंट में आपको बस एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैट फिनिश में ब्लैक मिरर आपको देखने को मिलता है, लेकिन अगर क्रोम वगैरह होता तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता। और दोस्तों यहाँ पे ये जो एनालॉग और डिजिटल का कॉम्बो है वो आपको Mid Variant और टॉप वेरिएंट में ही देखने को मिलता है। साथ में आपको हर एक चीज़ देखने को मिल जाता है। कीज़ भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया साइज़ में दिया गया है और यहाँ पे डिस्टेंस टू एम्प्टी वगैरह, ट्रिप मीटर सब कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। स्पीड वगैरह आप लोग देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। एक फुल स्वाइप लेता है ऑन करने से, वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। और इको और पावर मोड भी आपको देखने को मिल जाता है, टाइम वगैरह भी दिया गया है। तो ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे मतलब फीचर लोडेड आप इसको कह सकते हो स्कूटर के हिसाब से। और यहाँ पे आपको अपर डिपर के साथ पास लाइट भी देखने को मिलता है। स्विच की क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है, जैसे कि टीवीएस में होता है। दोस्तों यहाँ पे आपको पार्किंग ब्रेकिंग भी देखने को मिलता है। अगर आप इसको पार्किंग में छोड़ते हो, स्लोप में छोड़ते हो, अगर आप इसको ऑन कर देते हो तो ये कहीं जाएगा नहीं। और दोस्तों यहाँ पे राइट साइड के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे इंटेलीगो मतलब जो स्टार्ट और स्टॉप वाला जो फीचर है वो देखने को मिल जाता है। और साइलेंट स्टार्ट भी यहाँ पे आपको दिया गया है, जो कि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। उसके नीचे दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जो की है उसके ऊपर ही सारा फीचर दिया गया है, जैसे कि रेयर सीट ओपन करना, पेट्रोल कैप ओपन करना, इग्निशन वगैरह सब कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों साइड में आप लोग देख सकते हो ब्लैक कलर में एक स्पॉट देखने को मिलेगा, जहाँ पे ब्लैंक है, लेकिन यहाँ पे टॉप वेरिएंट के ऊपर आपको वहाँ पे मोबाइल चार्जर देखने को मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे भी शायद से आप इंस्टॉल कर पाओगे लेटर। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो पुश लॉक दिया गया है, फ्रंट में आपको फ्यूल फिलिंग कैप देखने को मिलता है, मतलब आपको स्कूटर से उतरने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग बैठे बैठे ही इसको यहाँ पे मतलब फ्यूल वगैरह डलवा पाओगे। दोस्तों यहाँ पे इसकी जो फ्यूल टैंक है वो नीचे है और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो हुक वगैरह आपको देखने को मिलता है फ्रंट में, जो कि उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, मतलब छोटा मोटा चीज़ आप कैरी कर पाओगे। और यहाँ पे फुट रेस्ट एरिया के नीचे आपको मिल जाता है पेट्रोल टैंक, जो कि 5.1 लीटर का है। यहाँ पे फुट एरिया भी काफ़ी ज़्यादा वाइड देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पे सीट के नीचे आपको फ्लेक्सिबल हुक देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट बन जाता है। दोस्तों सीट के बारे में बात करें तो सीट आप लोग यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा वाइड है, जैसे कि होता है जुपिटर में, काफ़ी ज़्यादा लंबा है। यहाँ पे दो से तीन जन शायद से ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि दो जन से ज़्यादा ट्रैवल मत कीजिए। दोस्तों यहाँ पे सीट के नीचे आप लोग देखिए बहुत ही ज़्यादा 33 लीटर की स्पेस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और इस जगह पे आपको लाइट देखने को मिलेगा टॉप वेरिएंट में। दोस्तों यहाँ पे आप लोग दो हेलमेट भी रख सकते हो, काफ़ी सारा चीज़ें वगैरह कैरी कर पाओगे और एक हेलमेट रखने के बाद भी आप अपनी ग्रॉसरीज के आइटम थोड़ा बहुत चीज़ें वगैरह कैरी करके लेके जा पाओगे। तो काफ़ी ज़्यादा यूटिलिटी व्हीकल ये बन जाता है, मतलब स्कूटर में इतना ज़्यादा स्पेस फर्स्ट इन सेगमेंट आप कह सकते हो। ग्रैब रेल भी यहाँ पे काफ़ी बड़े साइज़ का दिया गया है, साथ में रिफ्लेक्टर भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ओवरऑल दोस्तों इसकी जो लुक है, जो स्टाइलिंग है, काफ़ी ज़्यादा फ्रेश नया है, लेकिन ज़्यादा कुछ आपको स्पोर्टी नेचर आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन पावर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिया गया है, तकरीबन एंटॉक जैसा ही है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों वो एग्रेसिव नेचर आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। ओवरऑल दोस्तों इसकी जो स्टाइलिंग है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा मुझे। जो यहाँ पे ब्लैक यहाँ पे प्लास्टिक एलिमेंट आप लोग देख रहे हो उसको टॉप वेरिएंट में दोस्तों कलर्ड यहाँ पे देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। वैसे जो Mid Variant है इसकी प्राइस है दोस्तों 99,000 के आसपास। अगर आप लोग Kolkata से हो तो डिस्क्रिप्शन में जाके SARATHI TVS से इसको बुक कर सकते हो, आपको यहाँ पे शोरूम पे भी अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपका कोई भी सवाल है, कोई भी सुझाव है तो आप लोग मुझे कॉमेंट कीजिए। वीडियो यहाँ तक देख लिया तो वीडियो को लाइक करना, SHARE करना, चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में। Till then stay safe and keep riding.